जो क्रिकेट के फैंस हैं उन्होंने कई बार ये नजारा देखा होगा जहां पर बॉलर की गेंद हवा में घूम जाती है और बैट्समैन को बिल्कुल आइडिया नहीं होता कि गेंद कहां गई, किधर से आई और कैसे जाके विकेटों पर लग गई। हेलो एवरीवन, मैं Chetan Mishra, आप सबों का बहुत वेलकम है मेरे इस youtube channel पे। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्रिकेट में स्विंग बॉलिंग के पीछे के साइंस की। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो please consider subscribing to our channel. और मैंने पिछली वीडियो में बात की थी कि ट्रांसमिशन वायर्स पे अगर चिड़ियां बैठती हैं तो वो मरती क्यों नहीं है, तो उसको मैंने काफी अच्छे से एक्सप्लेन किया है, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं, मैं लिंक को डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। जो लोग क्रिकेट के फैंस हैं उन्होंने कई बार नोटिस किया होगा कि टेस्ट में खास करके जो ओपनिंग बैट्समैन होते हैं उन्हें कई बार काफी दिक्कत होती है स्विंग बॉलिंग को खेलने में, खास करके ऐसी कंडीशंस में जहां पे बॉल ज्यादा स्विंग हो रही हो। और साथ ही साथ आपने ये भी देखा होगा कि कई बार क्रिकेटर्स गेंद की एक साइड को शाइन कर रहे होते हैं ताकि उन्हें जब गेंद पुरानी हो तो उस पुरानी गेंद से भी स्विंग कराने को मिले। तो आज हम क्रिकेट के इन दोनों स्विंग्स के पीछे के Physics को डिकोड करेंगे। So please watch the video till the end. तो सबसे पहले हम जानते हैं कि स्विंग का मतलब क्या होता है। तो जब भी कोई बैट्समैन बैटिंग कर रहा होता है तो उसके पास गेंद को देखकर खेलने के लिए बहुत कम टाइम होता है। तो बैट्समैन गेंद की लाइन को जज करने की कोशिश करता है कि गेंद किस लाइन में आ रही है और उस लाइन में उस गेंद को खेलने के लिए तैयार रहता है। लेकिन कुछ बॉलर्स अपनी स्किल के वजह से गेंद को उस लाइन से डिविएट कराने की कोशिश करते हैं कि बैट्समैन ने सोचा भाई गेंद इधर आएगी, लेकिन बॉलर ने अपनी स्किल से उस बॉल को या तो इधर घुमा दिया या फिर इधर घुमा दिया, और वो उम्मीद करते हैं कि बैट्समैन इस मूवमेंट के लिए रेडी नहीं होगा और उसे परेशानी होगी। ये गेंद या तो बैट्समैन के तरफ आ सकती है या फिर बैट्समैन से दूर जा सकती है। तो ऐसी दो स्विंग्स हैं जिनका नाम है inswing और आउट स्विंग। तो क्रिकेट बॉल पुरानी बॉल से भी स्विंग हो सकती है और नई बॉल से भी स्विंग हो सकती है। तो जो नई बॉल की स्विंग होती है उसे हम बोलते हैं कन्वेंशनल स्विंग, और जो पुरानी बॉल से गेंद स्विंग होती है उसे हम कहते हैं रिवर्स स्विंग। तो आइए बात करते हैं नए बॉल के स्विंग की। तो ये हम ओरिएंटेशन जो बॉल का देख रहे हैं, ये हम बॉल के ऊपर से देख रहे हैं, मतलब आप जो स्पाइडर कैम देखते हो ना, आप समझो कि आप बॉल को वहां से देख रहे हो। तो बॉल की मूवमेंट मैंने ली है यहां से ऊपर की तरफ, ऊपर मतलब बॉल आगे जा रही है, और यहां से एयर का इनफ्लो हो रहा है और एयर का आउटफ्लो बॉल के नीचे से होगा। तो एयर के यहां दो पार्ट्स हो जाते हैं, कुछ एयर का पार्ट बॉल के लेफ्ट साइड से ग्लाइड होते हुए जाएगा और कुछ पार्ट बॉल के राइट साइड से ग्लाइड होते हुए जाएगा। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं जो पार्ट बॉल के लेफ्ट साइड से फ्लो कर रहा है वो बॉल के स्मूथ सरफेस पे आराम से ग्लाइड कर रहा है, तो वहां पर एयर का फ्लो होता है स्टेडी, मतलब आराम से शांति से एयर का फ्लो वहां पर होता है। लेकिन जो यहां पर एयर का राइट पार्ट है वो सीम को हिट करने की वजह से उसमें काफी टर्बुलेंस यानी कि उथल-पुथल क्रिएट हो जाती है। इसके जीवन में शांति नहीं बनी रहती। इसका फ्लो कैसा हो जाता है? टर्बुलेंट, जो होता है सीम को हिट करने की वजह से। और ये जो टर्बुलेंट फ्लो है इस वजह से ये एयर बॉल के साथ थोड़े ज्यादा समय तक कांटेक्ट में रह पाता है। और फाइनली ये राइट साइड वाला एयर और लेफ्ट साइड वाला एयर फाइनली सीम को हिट करते हैं और सीम को हिट करने के साथ साथ यहां से एयर का आउटफ्लो होता है। तो आप देख सकते हो एयर का इनफ्लो यहां जिस एंगल पे हुआ, एयर का आउटफ्लो यहां पर किसी दूसरे एंगल पर हो रहा है। तो इस एंगल के डिफरेंस की वजह से यहां पर एक रिएक्शन फोर्स क्रिएट होता है। अगर आप एयर के आउटफ्लो को एक्शन बोलोगे तो इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में एक रिएक्शन आना चाहिए। तो ये रिएक्शन फोर्स यहां पर लग रहा होता है जो कि सीम के तरफ होता है। अगर सीम किसी दूसरे डायरेक्शन में घुमी हुई है तो बॉल पर एक उस डायरेक्शन में फोर्स लगेगा जिस वजह से बॉल में डिविएशन आएगी। तो इस केस की अगर मैं बात करूं तो यहां पर गेंद, गेंद का अगर एक्सपेक्टेड पाथ ये है तो यहां पर बॉल में एक स्विंग आएगी जो यहां पर राइट की तरफ होगी। मतलब अगर बैट्समैन एक राइट हैंडेड बैट्समैन बैटिंग कर रहा है तो उसे लगेगा कि गेंद उसके तरफ आ रही है, इसीलिए बैट्समैन सीम के डायरेक्शन को शुरुआत में वॉच करते हैं। ओके, लेकिन आपने देखा होगा कि कुछ बॉलर्स बहुत फास्ट बॉलिंग करते हैं, उनकी गेंद उतनी घूमती नहीं है। तो गेंद को घुमाने के लिए एक तो बॉल की पोजीशन है वो सही से रखनी पड़ती है और दूसरा बॉल की स्पीड। अगर बॉल की स्पीड काफी ज्यादा है तो उस वजह से बॉल में स्विंग काफी कम हो जाती है, क्योंकि ये जो टर्बुलेंट फ्लो है एयर का ये ज्यादा टाइम तक बॉल को होल्ड नहीं कर पाता और वो बॉल को पहले ही लीव कर जाता है। तो उस पहले लीव करने का, के कारण वो एंगल यहां पर क्रिएट नहीं हो पाता, जिसकी वजह से गेंद में स्विंग आती है। आते हैं दूसरे पार्ट में जो है रिवर्स स्विंग। रिवर्स स्विंग के लिए क्या होता है, हमें पुरानी गेंद चाहिए और पुरानी गेंद में भी ऐसी वैसी पुरानी गेंद नहीं जिसमें एक साइड को प्रॉपरली शाइन किया गया हो, उसकी शाइन को मेंटेन करके रखा गया हो और दूसरी साइड को रफ होने के लिए छोड़ दिया गया हो। गेंद की दोनों साइड्स में जितना ज्यादा डिफरेंस होगा उतना ज्यादा गेंद के रिवर्स स्विंग होने के चांसेस हैं। तो यहां पर आप, आपने कई बार देखा होगा कि जो प्लेयर्स हैं, फील्डर्स हैं, वो काफी गेंद को शाइन करने की कोशिश करते हैं, तो उनका मेन एम यही होता है, वो दोनों साइड को नहीं घिस रहे होते हैं, वो घिस रहे होते हैं सिर्फ एक साइड को, ताकि एक साइड की शाइन मेंटेन रहे और एक साइड रफनेस क्रिएट हो जाए, जो गेंद खेलते खेलते एक साइड रफ होनी शुरू हो जाती है।
तो अगर गेंद की मूवमेंट फिर से मैं मानता हूं कि आगे की तरफ है तो एयर का फ्लो दोनों साइड से होगा, लेफ्ट साइड से भी राइट साइड से भी। तो जो लेफ्ट साइड से फ्लो हो रहा है ये फ्लो काफी आसानी से हो जाएगा, और जो राइट साइड वाला फ्लो है यहां पर एयर को ज्यादा ड्रैग फील होगा, उसे लगेगा कि सरफेस उसे मूव करने से रोक रहा है। जैसे अगर गाड़ी चलती है, एक काफी अच्छा रोड है, गाड़ी उस पर बहुत आराम से चल लेगी, लेकिन अगर रोड पे प्रॉब्लम है, बहुत सारे गड्ढे पड़े हैं, तो गाड़ी वहां पर ठीक से नहीं चल पाएगी। तो आप यहां पर वही समझो कि एक साइड एयर के लिए एट लेन एक्सप्रेसवे है और एक साइड कोई खटारा सा रोड है जिसपे एयर को मूव करने में दिक्कत हो रही है। तो अगर हम यहां पर बात करें कि इस वेलोसिटी डिफरेंस से क्या प्रॉब्लम है, मतलब अगर मैं बॉल के रिस्पेक्ट में देखूं तो यहां पर मुझे लगेगा कि एयर की स्पीड ज्यादा है ऑन द लेफ्ट साइड और एयर की स्पीड यहां पर कम है on the right side. Okay, तो इस वजह से यहां पर वेलोसिटी डिफरेंस क्रिएट होती है, मतलब एयर की वेलोसिटी बॉल के लेफ्ट साइड में ज्यादा होगी और बॉल के राइट साइड में थोड़ी सी कम होगी। इस वेलोसिटी डिफरेंस के कारण बॉल को एक फोर्स फील होता है। ये फोर्स का रीजन है बर्नौलीज थ्योरम। बर्नौली ने कहा था कि अगर हम मूविंग एयर और स्टेशनरी एयर को कंपेयर करें तो मूविंग एयर के पास कम प्रेशर होगा। तो अगर आपने सुना होगा कि तूफान के टाइम में बहुत सारे कच्चे घरों के छप्पर उड़ जाते हैं, उसका रीजन यही है क्योंकि छप्पर के ऊपर का हवा काफी स्पीड से फ्लो कर रहा होता है तो वहां का प्रेशर कम हो जाता है। घर के अंदर की हवा स्टेशनरी होती है तो वहां पर प्रेशर ज्यादा होता है, तो उस वजह से एक ऊपर की तरफ फोर्स लगना शुरू हो जाता है। तो फोर्स कहां से कहां लगेगा? ज्यादा प्रेशर से कम प्रेशर की तरफ। तो आप यहां पर भी देखो तो यहां पर जहां पर ज्यादा तेज हवा मूव कर रही होती है और यहां पर हवा की स्पीड थोड़ी सी कम है, तो जहां पर ज्यादा तेज हवा फ्लो कर रही है वहां पर प्रेशर थोड़ा सा कम होगा, और जहां पर हवा की स्पीड थोड़ी सी कम है यहां पर प्रेशर थोड़ा सा ज्यादा होगा। रिवर्स स्विंग के पीछे यही प्रेशर डिफरेंस रीजन है। और फोर्स मैंने कहां बताया था? ज्यादा प्रेशर से कम प्रेशर की तरफ, तो यहां पर फोर्स एक्सपीरियंस किस तरफ होगा? इस तरफ। तो रिवर्स स्विंग में गेंद हमेशा शाइनी सरफेस की तरफ मूव करती है। इसी से रिलेटेड एक इंसिडेंट है जो मैंने सचिन तेंदुलकर की बुक में पढ़ा था, प्लेइंग इट माई वे, कि एक बार पुरानी गेंद से पाकिस्तान के बॉलर गेंद को बहुत ज्यादा स्विंग करा रहे थे और इंडियन बैट्समैन को बहुत ज्यादा परेशानी हो रही थी, और पाकिस्तान के बॉलर गेंद को छुपा के लाते थे ताकि इंडियन बैट्समैन को पता ना चले कि गेंद कौन से तरफ स्विंग होने वाली है। तो बैट्समैन को बहुत दिक्कत हो रही थी, तो सचिन ने कहा कि उन्होंने एक आइडिया निकाला। उन्होंने कहा कि जो नॉन स्ट्राइकर एंड के बैट्समैन है, बॉलर चाहे कितनी भी गेंद को छुपा ले, लेकिन नॉन स्ट्राइकर के बैट्समैन गेंद को देख सकते हैं। तो सचिन ने नॉन स्ट्राइकर के बैट्समैन से कहा कि आप बॉलर के हाथ में देखने की कोशिश करो कि बॉलर ने गेंद की शाइन किस तरफ रखी है।
और जिस तरफ आपको शाइन दिखे आप उस हाथ में अपने बैट को पकड़ के खड़े हो जाओ। अगर गेंद की शाइन लेफ्ट साइड है तो आप अपने लेफ्ट हैंड में बैट को पकड़ के खड़े हो जाओ। और बैट्समैन जो वो बैटिंग कर रहा है, जिसे बॉल फेस करनी है, वो बॉलर को नहीं देख रहा है, वो अपने नॉन स्ट्राइकर एंड के बैट्समैन को देख रहा है और उसके कौन से हाथ में बैट है उसकी नजर उस पर है। तो पाकिस्तान के बॉलर्स ने शुरू में बहुत परेशान किया, लेकिन अचानक से उन्होंने देखा कि इंडियन बैट्समैन परेशान नहीं हो रहे हैं, वे आराम से बॉल को खेलते जा रहे हैं। तो बहुत टाइम के बाद पाकिस्तान के बॉलर्स ने ये देखा कि अरे ये तो नॉन स्ट्राइकर एंड पे जो बैट्समैन है वो दूसरे वाले बैट्समैन को हिंट कर रहा है कि गेंद की शाइन किस तरफ है और गेंद किस तरफ घूमने वाली है। सो आई होप दैट आपको ये वीडियो काफी पसंद आया और मैं आने वाली वीडियो में जो स्पेस एंथुसियास्ट हैं उनके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो बनाने वाला हूं और जो लोग स्पेस में इंटरेस्ट नहीं भी रखते हैं उन्हें भी एक बहुत ही यूनिक चीज स्पेस के बारे में जानने को मिलेगी। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो please subscribe to our channel और आप बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, सो दैट हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाए। Thank you so much for watching the video. See you very soon in the next video.